हेलो दोस्तों, welcome to super movie corner. तो दोस्तों, आज मैं जो मूवी एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ उस मूवी का नाम है वारक्राफ्ट और ये मैजिकल एडवेंचर और फैंटेसी बेस्ड मूवी है और इसे आईएमडीबी की रेटिंग 10 में से 6.7 मिली है। तो बिना किसी देरी के चलते हैं मूवी की ओर। तो इस मूवी की शुरुआत में हमें एक डेरानोर नाम के ग्रह को दिखाया जाता है, जहाँ की हालत काफी खराब होती है, या कहो कि वह ग्रह बर्बाद हो चुका है। वहाँ के लोकल जीव जो ऑर्क कहलाते हैं, अपने होमवर्ल्ड डायनानोर की बर्बादी के कारण वहाँ से निकलने के लिए एकजुट हो रहे होते हैं। दरअसल उनका प्लेनेट बर्बाद होने का कारण एक फेल मैजिक नाम से जाए जाने वाली शक्ति होती है, जिसे इस्तेमाल करने से वहाँ की पूरी धरती बर्बाद और बंजर हो जाती है और उस शक्ति का इस्तेमाल गुलदान नाम का एक ऑर्क कर रहा होता है। क्योंकि सारे ऑर्क जानते थे कि उनका प्लेनेट गुलदान के फेल मैजिक के कारण या कहो कि हरे जादू से बर्बाद हुआ है, मगर किसी और ऑर्क की हिम्मत नहीं होती कि वह गुलदान को कुछ बोल सके, क्योंकि वह हरे जादू के उपयोग से दूसरे ऑर्क से काफी ताकतवर होता है। फिर गुलदान सारे ऑर्क के कबीले को एकजुट करता है और यह तसल्ली दिलाता है कि वह सभी को एक दूसरे अनुकूल दुनिया में ले जाएगा। गुलदान एक बड़े दरवाजे पर एक दूसरे जीव को बंदी बनाकर रखा होता है और उनके आत्मा को निकालकर हरा जादू करता है और एक दूसरी दुनिया एजरोथ के लिए एक बड़े दरवाजे पर पोर्टल बनाता है। इस पहले सफर में गुलदान एक युद्ध दल को ले जाता है, जिसका कमांडर फॉस्ट वुल्फ कबीले का सरदार ड्यूरोटॉन होता है और उसके साथ उसकी गर्भवती पत्नी ड्रेका भी होती है। दोस्तों, दरअसल गुलदान उस युद्ध दल को इसलिए भेजता है ताकि एजेरोथ के निवासी को बंदी बनाकर उनके आत्मा से दोबारा पोर्टल को खोल सके, क्योंकि गुलदान को हरे जादू से पोर्टल खोलने के लिए लोगों की आत्मा की जरूरत होती है। पोर्टल से निकलने के बाद गुलदान की पत्नी ड्रेका को प्रसव पीड़ा होता है और वो एक बच्चे को जन्म देती है, पर उसका बच्चा मरा पैदा होता है। मर गुलदान एक हिरन के जीवन को निकालकर और फेल जादू से संक्रमित करके मरते हुए बच्चे को, जिसका नाम गोयल होता है, उसे बचाता है। उसके बाद ऑर्क पूरे एजरोथ की बस्ती पर छापा मारते हैं और वहां के लोगों को बंदी बना रहे होते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम स्टॉर्मविंड किंगडम के मानव बल के कमांडर लोथर को देखते हैं, जो एक बौने के साथ हथियार के भट्टी में होता है और तभी उसे पता चलता है कि उसके सैनिक दल पर किसी अनजान राक्षस के गुट ने हमला कर दिया है और उन्हें मार डाला है। उस सूचना को पाकर वह फौरन अपने राज स्टॉर्मविंड जाता है और मुर्दा घर में अपने सैनिकों की जांच पड़ताल करता है। और फिर लोथर एक नौसिखिया जादूगर से मिलता है जिसका नाम खडगर होता है, जो दूसरे रात से लोथर पर हुए हमले की जांच पड़ताल करने आया होता है। खडगर जब लाश की जांच पड़ताल करता है तो उस दौरान एक लाश में से हरा द्रव निकलता है, जिसे देखकर खडगर समझ जाता है कि यह हरा जादू है और वह लोथर को राज के रक्षक को बुलाने का सुझाव देता है। पर लोथर बोलता है कि रक्षक को सिर्फ महाराज बुला सकते हैं और लोथर खडगर को महाराज लेन के पास ले जाता है ताकि वह हरे जादू का विवरण महाराज को दे सके और समझा सके कि इस तरह के जादू का सामना सिर्फ रक्षक ही कर सकते हैं। राजा लेन खडगर का विवरण सुनकर लोथर को अपना रिंग देता है और मैडिप जो रक्षक होते हैं उसे बुलाने के लिए आदेश करता है। लोथर रक्षक को लाने के लिए अपने साथ खडगर को ले जाता है और एक सफर के बाद वो दोनों रक्षक के महल पहुंचते हैं। वहां पहुंचने के बाद दोनों एक मरोस नाम के व्यक्ति से मिलते हैं जो उस महल का पहरेदार होता है। फिर दोनों महल के अंदर प्रवेश करते हैं और खडगर वहां के लाइब्रेरी को देखकर मोहित हो जाता है और वहां घूमने लगता है।
और लोथर मरोस के साथ महल के ऊपर जाता है, जहाँ मैडिव एक मूर्तियाँ बना रहा होता है। फिर लोथर मैडिव से मिलता है और राजा की अंगूठी दिखाते हुए कहता है कि आपको राजा ने बुलाया है। इधर खटकर लाइब्रेरी में किताबों को देखता है कि तभी उसे एक काला साया दिखता है जो एक किताब में समा जाता है। खटकर उस किताब को अपने हाथों में बने टैटू की मदद से ढूंढता है और उसे लेकर वहाँ से जा ही रहा होता है कि मैडिव उसे अपने जादू से पकड़ लेता है और पूछता है कि तुम यहाँ क्यों आए हो और तुम्हारा इरादा क्या है। खटकर जवाब देता है कि वह यहाँ नहीं आना चाहता था, मगर राजा लेन की आदेश पर और उनकी मदद के लिए आना पड़ा। और जैसे ही खटकर मैडिव को हरे जादू के बारे में बताता है कि वह उसे छोड़ देता है। हरे जादू के बारे में सुनकर लोथर मैडिव से उसके बारे में पूछता है। मैडिव हरे जादू के बारे में बताता है कि
एक अनोखा जादू जिसकी खुराक ज़िंदगी है, इस्तेमाल करने वाले को बर्बाद कर देता है, जिसे भी छूता है बदल देता है। बहुत बड़ी ताकत का वादा करता है, लेकिन कीमत भी भारी चुकानी पड़ती है।
फिर मैडिव अपने जादू से लोथर और खटकर को लेकर सीधे स्ट्रॉमविंड टेलीपोर्ट होता है। वहाँ पहुँचने के बाद मैडिव राजा लेन से मिलता है। फिर राजा उसे बताता है कि उसके सैनिक पर एक हरे राक्षस के झुंड द्वारा हमला किया गया था, जो भेड़ियों पर सवार और बहुत ताकतवर थे, और लेन अपने राज को लेकर चिंता जताता है। पर मैडिव राजा लेन को भरोसा दिलाता है कि वह सब कुछ ठीक कर देगा। फिर लोथर, खडगर और मैडिव हरे जादू के निशान का पीछा करते हुए एक स्काउटिंग टीम में शामिल होते हैं और हरे जादू का पता लगाने के लिए निकल पड़ते हैं। जंगल में थोड़ी दूर जाने पर उन सभी को वहाँ के लोकल निवासी के टूटे घर और लाश मिलते हैं और मैडिव को एक हरा दरब दिखाई पड़ता है, जिसे देखकर वह उसकी जाँच करने जाता है। पर उसी समय ऑर्क द्वारा घात लगाकर हमला किया जाता है। उस हमले में ऑर्क मानव सैनिकों पर भारी पड़ रहे होते हैं। वहीं लोथर बाकी ऑर्क को मार रहा होता है। खडगर जब ऑर्क को हावी होता देखता है तो वह फौरन एक बैरियर क्रिएट करता है और मैडिव को सुरक्षित करता है। फिर मैडिव हरे भ्रष्ट ऑर्क को मारने के लिए एक जादू का उपयोग करता है, जिसे देखकर होर्ड के सरदार ड्यूरोटन और ऑर्गिम वहाँ से भाग जाते हैं। ड्यूरोटन के भागने के दौरान वह एक गरोना नाम की आदि ऑर्क को देखता है, जो उनकी कैदी होती है, और वह उसकी बेड़ियाँ खोलता है और एक ऑर्क दोबारा से हमला करने के लिए जाता है, मगर उसका सामना लोथर से हो जाता है, जो उसे मारकर कैदी बना लेता है। हम देखते हैं कैदी के रूप में गरोना भी पिंजरे में बंद होती है और इंसानों से बातें करती है। गरोना को बातें करते देख दूसरा ऑर्क उसे चुप होने के लिए कहता है और उसे मारने की धमकी भी देता है, मगर उससे पहले वह कुछ कर पाता, लोथर उसे मार डालता है। फिर गरोना को राजा लेन के सामने पेश किया जाता है, जहां लेन उससे पूछता है कि तुम कौन से जीव हो और कहाँ से आई हो। गरोना जवाब देती है कि वह इस दुनिया की नहीं है, वह दूसरी दुनिया से एक विशाल द्वार के द्वारा ऑर्क के साथ आई है, जो एक जादू से खुलता है और वह ऑर्क इंसानों की दुनिया को जीत लेंगे, क्योंकि उनकी दुनिया तबाह होने वाली है। गरोना की बात सुनकर राजा लेन अपनी दुनिया और लोगों को बचाने के लिए गरोना से मदद करने के लिए प्रस्ताव रखता है और इसके बदले वह गरोना को मुक्त करने का वादा करता है। फिर हम और कबीले में देखते हैं जहाँ ड्यूरोटन और ब्लैक हैंड गुलदान के पास जाते हैं। उनकी नाकामी को देखते हुए गुलदान ब्लैक हैंड को परंपरा के अनुसार अपने प्राण को त्यागने के लिए कहता है। ब्लैक हैंड अपने प्राण को त्यागने की कोशिश करता है, पर ड्यूरोटन उसे मारने से बचा लेता है और इस हरकत के कारण ड्यूरोटन गुलदान की नजर में आ जाता है। फिर ड्यूरोटन अपने फैमिली के पास जाता है और अपने पत्नी और बच्चे से मिलता है और आशा करता है कि उसका बेटा बड़ा होकर एक ताकतवर सरदार बनेगा। आगे हम गरोना को देखते हैं, जिससे मिलने स्ट्रॉम विंड की रानी आती है और उसे ठंड से बचने के लिए कपड़े देती है।
और उस दौरान गरोना रानी को मारने की बात करती है और बताती है कि उनके यहाँ किसी सरदार को मारने से सम्मान मिलता है, पर रानी बताती है कि उनके यहाँ ऐसा कोई भी सम्मान नहीं है और उसे आज की रात आराम से सोने को कहती है। इसके तुरंत बाद हम खडकर को देखते हैं जो मेदिप की लाइब्रेरी से मिली हुई किताब को अध्ययन कर रहा होता है। उस अध्ययन के दौरान खडकर को पता चलता है कि पोर्टल खोलने में गुलदान को एजरोथ से ही किसी ने मदद की थी। फिर अगले दिन गरोना इंसान को और के कैंप की जासूसी करने के लिए ले जाती है और कुछ दिन के सफर और रात के बाद वह आखिरकार और के कैंप को देखते हैं। गरोना बताती है कि गुलदान को हरे जादू से पोर्टल खोलने के लिए इंसानों की बलि चाहिए और उसके बाद वो सारे और को एजरोथ पे ले आएगा। उसी बीच ड्यूरोटन उन सभी को देख लेता है और उनके कुछ सिपाही के जाने के बाद वह खडकर को चुप रखकर गरोना से मिलता है और कहता है कि वह गुलदान को रोकना चाहता है क्योंकि उसके हरे जादू ने बर्बादी के अलावा कुछ नहीं किया है और वह इंसानों के राजा को ऊंची काली पहाड़ी पर मिलने का संदेश भेजता है ताकि वह इंसान के साथ मिलकर गुलदान को रोक सके। फिर हम स्टॉर्म विंड में देखते हैं कि अगल बगल के सारे राज के राजा मिलकर बैठक कर रहे होते हैं और ऑर्क से लड़ने की योजना बना रहे होते हैं। उस बीच लोथर ऑर्क के बारे में सूचना लाता है और बताता है कि ऑर्क यहाँ एक पोर्टल खोलने वाले हैं जिसके जरिए वह अपनी फौज लाना चाहते हैं और एजोरोथ पर कब्जा करना चाहते हैं। लोथर की बात सुनकर सभी राजा बौखला जाते हैं, मगर लेन सभी को शांत करता है। फिर अकेले में राजा लेन लोथर और गरोना से मिलता है और गरोना उन्हें ड्यूरोटन द्वारा बताए संदेश को बताती है। उसकी बात सुनकर लोथर कहता है कि शायद वह झूठ बोल रहा हो और हमें जाल में फंसाना चाहता हो। इस पर गरोना बोलती है कि और कभी झूठ नहीं बोलते, क्योंकि झूठ बोलने में और को कोई शान नहीं मिलती। तभी राजा लेन बोलता है कि यही एक मौका है और को पोर्टल खोलने से रोकने के लिए। फिर आगे हम देखते हैं कि लेन और उसके सैनिक ड्यूरोटन के बताए जगह पर पहुंचते हैं, जहां ड्यूरोटन भी अपने कबीले के लोगों के साथ आता है। उस मुलाकात में ड्यूरोटन लेन को बताता है कि वह गुलदान के हरे जादू से छुटकारा पाना चाहता है, क्योंकि उसका सारा जादू उसके सारे लोगों में जहर का काम कर रहा है। और वो बताता है कि उनके द्वारा पकड़े गए इंसानी कैदी को दो दिन में मार दिया जाएगा पोर्टल को खोलने के लिए। फिर ड्यूरोटन गुलदान को रोकने के लिए अपनी योजना लेन को बताता है कि अगर उसके लोग गुलदान के योद्धा पर हमला कर उनका ध्यान भटका दे तो ड्यूरोटन के कबीले के लोग मिलकर गुलदान को मार देंगे। लेन उसकी बातों को मान जाता है, पर वह शर्त रखता है कि अगर वह उसकी मदद करता है तो वह बदले में लेन के लोगों की रक्षा करेगा। और हम देखते हैं कि उसी समय ब्लैक हैंड के योद्धाओं द्वारा घात लगाकर हमला किया जाता है। उस हमले में ड्यूरोटन और लेन के योद्धा ब्लैक हैंड के योद्धाओं से लड़ते हैं। दोनों पक्ष में लड़ाई बराबरी की हो रही होती है और यह सब जादूगर मेडिप देख रहा होता है। तभी वो देखता है कि एक बड़ी तादाद में और इंसानों की तरफ बढ़ रहे होते हैं और वो फौरन मनुष्य की रक्षा के लिए एक जादुई दीवार बनाता है। लेकिन इस दीवार के कारण लोथर का बेटा कैलन कुछ सैनिकों के समूह के साथ अलग हो जाता है। लोथर जब अपने बेटों को दूसरी तरफ देखता है तो वह मेडिप से दीवार को खोलने के लिए कहता है, मगर मेडिप ऐसा नहीं करता और लोथर के सामने ब्लैक हैंड द्वारा कैलन को मार दिया जाता है, जिसे देखकर लोथर को एक गहरा सदमा पहुंचता है। इधर मेडिप जादू करने की वजह से कमजोर हो जाता है। फिर गरोना और खडगर उसे ठीक होने के लिए वापस करजान ले जाते हैं। वहां ले जाने के बाद खडगर को पता चलता है कि मेडिव हरे जादू से भ्रष्ट हो चुका है और उसने ही पोर्टल को खोलने के लिए गुलदान की मदद की थी। यह देखकर खडगर फौरन कैरिंटोर से मदद लेने जाता है। इधर और कैंप में देखते हैं कि गुलदान डूम हैमर से फ्रॉस्ट वुल्फ कबीले के नए सरदार को चुनने की बात करता है और वह डूम हैमर को सरदार बनने का लालच देता है। डूम हैमर लालच में आकर अपने कबीले के कमजोर और को मार रहा होता है और उस बीच वह ड्यूरोटॉन की वाइफ ड्राका के पास जाता है और उसे अपने बच्चे के साथ भागने में मदद करता है।
क्योंकि वह डोरोटॉन के एहसान के तले दबा होता है। फिर हम खटकर को देखते हैं जो कैरिंटोर से मिलता है और उन्हें मेडिव के बारे में बताता है कि वह हरे जादू से भ्रष्ट हो चुके हैं। उसकी बातों को सुनकर उन्हें विश्वास नहीं हो रहा होता। तभी खटगर एलोडाई के बारे में बताता है। इसे सुनकर वह उसकी बातों पर विश्वास कर लेते हैं और उन्हें एक जादुई क्यूब के पास ले जाते हैं। वहां पहुंचने पर एक कैरिंटोर का सदस्य बताता है कि हरे जादू के बारे में सिर्फ एलोडाई ही जानती है। उसी वक्त उस क्यूब में एक द्वार खुलता है जो आज से पहले कभी नहीं खुला था। खड़गर उस द्वार के अंदर जाता है जहां वो एक जादूगरनी से मिलता है और वही एलोडाई होती है। वो बताती कि रक्षक ने हम सभी को धोखा दिया है और उन पर हरे जादू का जुनून सवार हो गया है और उन्हें जल्दी रोका नहीं गया तो वो पूरी दुनिया को खाक कर देंगे। खड़गर पूछता है कि उनको कैसे रोका जा सकता है। एलोडाई बोलती है कि तुम अपने साथियों की मदद से उन्हें रोक सकते हो और वह यह कहते गायब हो जाती है कि रोशनी के बाद अंधकार आता है और अंधकार के बाद रोशनी। इधर मैडिव को देखते हैं जो हरे जादू के जुनून में पूरी तरह भ्रष्ट हो चुका होता है और वह अपने ही साथी मरोस को हरे जादू की ताकत से मार देता है। फिर हम स्ट्रॉम विंड में देखते हैं कि राजा लेन और उसके सिपाही और साथ में लोथर ऑक्स पर हमला करने की योजना बना रहे होते हैं कि तभी वहां मैडिव आता है और लेन को ऑर्क का सूचना बताता है। ड्यूरोटन के कबीले ने गुलदान के खिलाफ बगावत छेड़ दी है और वह लेन को ऑर्क पर तुरंत हमला करने की बात करता है। उसकी बातों को सुनकर लोथर मैडिव का विरोध करते हुए बताता है कि हमारे पास इतने सिपाही नहीं है कि हम ऑर्क का मुकाबला कर सके और यह हमला हमारे लिए खुदकुशी जैसा होगा। मगर मैडिव बताता है कि वह अपनी शक्तियों से ऑर्क को रोक सकता है। इस पर लोथर फिर से विरोध करता है क्योंकि पिछली बार जो घटना उसके बेटे के साथ हुई थी उसके बाद वह मैडी पर विश्वास करना नहीं चाहता था और वह गुस्से में आकर मैडी पर झपटने की कोशिश करता है। मगर राजा लेन अपने सैनिक से कहकर उसे कैद खाने में रखवा देते हैं जब तक कि वह पूरी तरह शांत न हो जाए। फिर राजा लेन अपने सैनिक के साथ और पर हमला करने के लिए निकल पड़ते हैं और लोथर अभी भी कैद में होता है। लोथर वहां के पहरेदार को खुद को छोड़ने की बात करता है पर उसी बीच वहां खड़गर पहुंचता है और उस पहरेदार को बकरा बना देता है और लोथर को छुड़ाता है। लोथर लेन के साथ जाने की बात करता है मगर खटगर उससे पहले मैडिव को रोकने की बात करता है और एक जादुई पोर्टल बनाकर वह दोनों टेलीपोर्ट हो जाते हैं। फिर हम ड्राका को देखते हैं जो अपने बच्चे को लेकर भाग रही होती है और एक नदी किनारे पहुंचती है। ड्राका अपने बच्चे को नदी में सुरक्षित बहा देती है और उसकी सुरक्षा करते हुए खुद को बलिदान कर देती है। इधर ड्यूरोटन गुलदान को सारे ऑर्क के सामने लड़ने की चुनौती देता है जो ऑर्क के नेतृत्व के लिए एक मौत का द्वंद्व होता है। लड़ाई के दौरान ड्यूरोटन गुलदान को डोमिनेट करता है पर गुलदान हरे जादू की मदद से ड्यूरोटन के जीवन को खत्म करके उसे मार डालता है और यह देखने वाले ऑर्क इस द्वंद्व को अस्वीकृत करते हैं क्योंकि गुलदान ने हरे जादू का इस्तेमाल करके सम्मानजनक युद्ध नियमों का उल्लंघन करता है जिससे सारे ऑर्क उसके खिलाफ हो जाते हैं। मगर गुलदान ब्लैंकहेड को हरे जादू से सशक्त कर देता है और उसके विरोध करने वाले को हरे जादू से मार डालता है, जिसके बाद किसी की हिम्मत नहीं होती कि कोई गुलदान का विरोध कर सके। इधर मैडिव जो अब अर्ध राक्षसी अवस्था में होता है और उस बीच वहां खड़गर और लोथर मैडिव को रोकने के लिए पहुंचते हैं मगर वह उसे रोक नहीं पा रहे होते हैं। फिर मैडिव और के लिए पोर्टल खोलना शुरू कर देता है और गुलदान बाकी गिरोह को एजरोथ में प्रवेश करने के लिए अनुमति देने के लिए पकड़े गए मनुष्यों की बलि देना शुरू कर देता है। लेन भी अपनी सेना के साथ और कैंप पहुंचता है और वहाँ मानव सेना का नेतृत्व करता है। थोड़ी ही देर में ऑर्क और मानव के बीच जंग छिड़ जाती है। इधर लोथर और खड़गर मैडिव और उसके बनाए राक्षस से लड़ते हैं। लोथर और खड़गर मैडिव को रोकने के लिए एक योजना बनाते हैं। योजना के मुताबिक लोथर मैडिव का ध्यान भटकाता है और खड़गर बड़े राक्षस को अपनी ओर आकर्षित करता है और एक पोर्टल बनाता है। इधर मैडिव जैसे ही लोथर को मारने के लिए जाता है, वैसे ही खड़गर उस राक्षस को टेलीपोर्ट करके मैडिव पर गिरा देता है। फिर खड़गर मैडिव को ठीक करने की कोशिश करता है, पर वह हरे जादू के संपर्क में आ जाता है, मगर वह अपनी शक्तियों से हरे जादू का असर कम करने लगता है और एलोडाई द्वारा कहे गए आखिरी शब्द को दोहराता है कि रोशनी के बाद अंधकार होता है और अंधकार के बाद रोशनी। यह कहते ही हरे जादू का असर पूरी तरह खत्म हो जाता है, जिसके फलस्वरूप ऑर्क की दुनिया का पोर्टल बंद हो जाता है। यह सब ठीक होने के बाद लोथर फौरन वहां से ऑर्क के कैंप के लिए रवाना हो जाता है। मैडिव अपने बचे हुए शक्ति से उस दीवार पर स्टॉर्म विंड का पोर्टल खोलता है ताकि ऑर्क कैंप से ज्यादा से ज्यादा इंसान निकल सके। राजा लेन पोर्टल को खुलता देख अपने लोगों को स्टॉर्म विंड भेजने का योजना बनाता है और उसके सैनिक उन पर अमल करते हैं और ज्यादा से ज्यादा इंसान स्टॉर्म विंड में भेजे जा रहे होते हैं। इधर मैडिव अपनी अंतिम शक्ति का इस्तेमाल करते हुए मर जाता है, जिससे वह पोर्टल भी बंद हो जाता है और लेन, गरोना और थोड़ी संख्या में मानव सैनिक ऑर्क से लड़ने के लिए रह जाते हैं। गरोना जब देखते हैं कि ब्लैक हैंड लेन को मारने आ रहा है तो वह लेन को आगाह करती है कि ब्लैक हैंड उसे मारकर सम्मान प्राप्त करने आ रहा है, पर लेन गुप्त रूप से गरोना को खुद को मारने का आदेश देता है, जिससे ऑर्क के बीच उसका सम्मान बढ़ जाए और वह दो जातियों के बीच यानी ऑर्क और मानव के बीच शांति बना सके। गरोना ना चाहते हुए भी लेन को मारती है। लेन को मारने के बाद गुलदान और पूरे ऑर्क द्वारा गिरोह में उसका स्वागत किया जाता है। इधर लोथर राजा लेन को वापस ले जाने के लिए आता है, लेकिन वह लेन को मारा हुआ पाता है और उसके शव को ले जाने की कोशिश करता है, पर उसे ब्लैक हैंड द्वारा पकड़ लिया जाता है। फिर लोथर ब्लैक हैंड को मकगोरा की चुनौती देता है और लड़ाई में लोथर ब्लैक हैंड को एक ही बार में मार डालता है और वह उसे मारकर कॉलन की मौत का बदला ले लेता है। गुलदान यह देखकर सभी ऑर्क को उसे मारने के लिए बोलता है, मगर उसके मांगों के विरुद्ध परंपरा से बंधे हुए ऑर्क लोथर को लेन के शरीर के साथ प्रस्थान करने की अनुमति देते हैं। लोथर लेन के सब के साथ स्टॉर्मविंड पहुंचता है और फिर लेन के अंतिम संस्कार की जाती है और उस दौरान अन्य राष्ट्र के नेता और बौने के साथ ऑर्क के खिलाफ गठबंधन की जाती है और वह सभी गठबंधन के नेता के रूप में लोथर का समर्थन करते हैं। मूवी के अंत में हम देखते हैं कि डूम हैमर एक दिन गोयल को देने के लिए उसके पिता ड्यूरोटेंट का एक दांत ले लेता है और वहां से चला जाता है और वहीं गोयल वाली टोकरी एक इंसान को मिलती है और इसके बाद यह मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, कैसी लगी ये मेरी एक्सप्लेनेशन कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा।